Hello guys, I am Ricky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. हम लोग फिजिक्स देख रहे हैं। फिजिक्स में जो चैप्टर चल रहा है वो है खगोलिकी, एस्ट्रोनॉमी। इसमें खगोलीय या आकाशीय पिंड, सेलेस्टियल बॉडीज देख रहे थे और आज जो टॉपिक देखेंगे, पृथ्वी से निकटतम तारों की दूरियाँ। पृथ्वी से जो निकटतम तारे हैं उनकी पृथ्वी से दूरियाँ कितनी कितनी है, इसको समझेंगे आज। और ये जो टॉपिक है पृथ्वी से निकटतम तारों की दूरियाँ, ये खगोलिकी अर्थात एस्ट्रोनॉमी चैप्टर का ये लास्ट टॉपिक है। इसके बाद जो अगला चैप्टर स्टार्ट होगा वो खगोलिकी में ही जो सोलर सिस्टम है, सौर मंडल है, हम लोग उसको पढ़ेंगे। तो हमने खगोलिकी को तीन पार्ट में डिवाइड किया था। ये सेकेंड पार्ट था खगोलीय या आकाशीय पिंड, सेलेस्टियल बॉडीज, और ये थर्ड पार्ट होगा जिसको हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे सोलर सिस्टम के रूप में, है ना, सॉरी परि, इस सौर मंडल के रूप में। तो वो तीन हो गया। लेकिन यहाँ जो आज जो अंतिम टॉपिक है, पहले इसको देखेंगे कि पृथ्वी से निकटतम तारों की दूरियाँ किस किस प्रकार हैं। सबसे पहला जो है वो हमारा जो सूर्य के सबसे निकटतम तारा है, जिसको हम लोग सूर्य बोलते हैं, सौर मंडल का, सौर परिवार का जो मुखिया है, सबसे चीफ मेंबर है ना, उसके बारे में हम लोग जानते हैं सूर्य के बारे में। तो सूर्य जो है यह सबसे निकटतम तारा है। पृथ्वी से सबसे निकटतम तारा सूर्य है और सबसे निकटतम होने के कारण ही वह सबसे बड़ा, एकदम थाली सा बड़ा दिखता है, बाकी तारों के बनिस्बत बड़ा दिखता है। सूर्य भी एक तारा है और सूर्य के तरह के लाखों तारे आकाश में विराजमान हैं, लेकिन वो ज़्यादा दूरी होने की वजह से वो छोटे-छोटे तारे टिमटिमाते हुए नजर आते हैं। लेकिन सूर्य चूंकि पृथ्वी से बहुत करीब है इसलिए ये बड़ा दिखता है, है ना। तो सूर्य जो पृथ्वी से सबसे निकटतम तारा है, इसका पृथ्वी से जो दूरी है वह एक प्रकाश वर्ष से बहुत कम है। मतलब एक प्रकाश वर्ष से बहुत कम का मतलब क्या हो गया, जो एक प्रकाश वर्ष होता है, आपको एक प्रकाश वर्ष अगर हम बोल रहे हैं तो आपको इस दूरी का अंदाज नहीं चलता होगा। देखिए एक प्रकाश वर्ष का अगर हम इसको मीटर में लिख दें तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। वन लाइट ईयर या एक प्रकाश वर्ष, एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है 9.46 into ten to the power 15 metre, है ना। ये अब देखिए 9.46 into ten to the power 15 metre, यह जो है एक प्रकाश वर्ष में इतना मीटर होता है। इससे अब आप अंदाज लगा सकते हैं कि सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितना है, है ना। 9.46 into ten to the power 15 metre यह एक प्रकाश वर्ष में होता है। और सूर्य जो पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा है, पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा सूर्य है और इसकी दूरी पृथ्वी से एक प्रकाश वर्ष से बहुत कम है, एक प्रकाश वर्ष से बहुत कम है। मतलब एक प्रकाश वर्ष बराबर 9.46 into ten to the power 15 metre होता है, है ना। तो यह जो है, अगर यदि आप सूर्य और पृ-, सूर्य से पृथ्वी की एग्जैक्ट दूरी निकालना चाहते हैं तो सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक आने में आठ मिनट बीस सेकेंड लगता है। उससे भी आठ मिनट बीस सेकेंड लगता है सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक आने में। और प्रकाश की चाल three into ten to the power eight metre per second होती है। इससे भी चूँकि एक सेकेंड में three into ten to the power eight ten to the power eight metre per second की रफ्तार से, से प्रकाश चलती है, इसलिए आठ मिनट बीस सेकेंड में कितना दूरी तय तय करेगा यह भी आप निकाल सकते हैं। लगभग 14.96 करोड़ किलोमीटर आता है। तो इस रेंज से अगर आप इससे भी निकालना चाहेंगे तो वो दूरी निकल जाती है। तो सूर्य जो है सबसे निकटतम तारा है और इसका पृथ्वी से दूरी कितना है, एक प्रकाश वर्ष से बहुत कम है, है ना। प्रकाश वर्ष, अब लाइट ईयर क्या होता है, तो प्रकाश एक साल में जितना दूरी तय करता है उसको क्या बोलते हैं, लाइट ईयर बोलते हैं। अब इसको हम इसकी चर्चा करेंगे हम। दूसरा है प्रॉक्सिमा सैंटौरी। प्रॉक्सिमा सैंटौरी जो है यह सूर्य के बाद सबसे निकटतम तारा है। सूर्य के बाद सबसे करीबी तारा कौन सा है, मतलब सबसे करीबी, अगर मान लीजिए यहां पर हमारा अर्थ है, यहां पर धरती है, तो इससे ज्यादा करीब में कौन होगा, सूर्य होगा। इसके बाद अगर पृथ्वी से कोई ज्यादा करीब में होगा तब कौन होगा आपका, ये होगा प्रॉक्सिमा सेंटोरी, है ना, प्रॉक्सिमा सेंटोरी। और इससे ज्यादा करीब में अगर होगा तो यह हो जाएगा अल्फा सेंटोरी, अल्फा सेंटोरी। इसलिए जो आज हम पढ़ा, जो हम आज टॉपिक देख रहे हैं, इसका टॉपिक का नेम ही है पृथ्वी से निकटतम तारों की दूरियां। तो सबसे स-, यहां पर आपका धरती हो गई और धरती से स-, अर्थ से सबसे करीब कौन हो गया, सूर्य हो गया। और सूर्य के बाद दूसरा कौन हो गया तारा जो पृथ्वी के सबसे न-, नजदीक है, प्रॉक्सिमा सेंटोरी जो दो नंबर में है। और अल्फा सेंटोरी जो तीन नंबर में है, यह तीसरा तारा जो अल्फा सेंटोरी है, यह सूर्य प्रॉक्सिमा सेंटोरी के बाद सबसे निकटतम तारा है। तो सूर्य, धरती के सबसे निकटतम सूर्य, उसके बाद दूसरा जो धरती सबसे निकटतम तारा प्रॉक्सिमा सेंटोरी, उसके बाद प्रॉक्सिमा सेंटोरी के बाद कोई और दूसरा तारा है जो पृथ्वी के सबसे निकट है तो वह हो गया अल्फा सेंटोरी। तो यह तीनों तारा जो है पृथ्वी से क्रम के अनुसार दूरी जो है निकट, निकटतम दूरी के अनुसार है। पृथ्वी के सबसे करीब में सूर्य है, इसके बाद दूसरा पृथ्वी के सबसे करीब में जो तारा है वो प्रॉक्सिमा सेंटोरी है, और उसके बाद तीसरा जो सूर्य पृथ्वी से सबसे निकटतम तारा है वो अल्फा सेंटोरी है। इस तीनों का ही चर्चा यहाँ पर किया गया है। तो दूसरा पहले प्रॉक्सिमा सेंटोरी देखते हैं जो सूर्य के बाद सबसे निकटतम तारा है। इसकी दूरी पृथ्वी से 4.22 प्रकाश वर्ष है, ये ज्यादा दूर है, 4.22 प्रकाश वर्ष है। और अगर आप सूर्य की बात करेंगे तो सूर्य कितना दूर है, सूर्य पृथ्वी से एक प्रकाश वर्ष से थोड़ा कम दूरी पर है। और प्रैक्सी-, ये जो प्रॉक्सिमा सेंटोरी है ये पृथ्वी से 4.22 प्रकाश वर्ष दूरी पर है। और तीसरा है अल्फा सेंटोरी।
अल्फा सेंटोरी यह जो है सूर्य प्रॉक्सिमा सेंटोरी के बाद सबसे निकटतम तारा है, मतलब पृथ्वी से तीसरा तारा जो सबसे निकट है। पृथ्वी के सबसे निकटतम सूर्य है, उसके बाद अगर कोई तारा पृथ्वी से निकट है तो वो प्रॉक्सिमा सेंटोरी है, और प्रॉक्सिमा सेंटोरी और अर्थ के बाद अगर कोई सबसे चमकी सबसे नजदीक का तारा है तो वह अल्फा सेंटोरी है। और अल्फा सेंटोरी की दूरी जो पृथ्वी से है यह 4.335 प्रकाश वर्ष, कितना है? 4.35 प्रकाश वर्ष, 4.35 लाइट ईयर है ना, 4.35 प्रकाश वर्ष दूरी है। और जो सूर्य के दूसरा स्थान पर सबसे निकटतम तारा है ये 4.22 प्रकाश वर्ष है प्रॉक्सिमा सेंटोरी। और चौथा है साइरस, सबसे चमकीला तारा, सबसे चमकीला तारा जो चौथे स्थान पर सबसे दूर पर है, यह है 8.60 प्रकाश वर्ष, 8.60 प्रकाश वर्ष। यहाँ पर सारी की सारी दूरियां प्रकाश वर्ष में लाइट ईयर में दी गई है, क्योंकि आप टॉपिक में ही देखिए एक तरफ तारा है, स्टार्स हैं, और दूसरी तरफ पृथ्वी से इसकी दूरी प्रकाश वर्ष में दी गई है। तो पृथ्वी से सूर्य की दूरी एक प्रकाश वर्ष से बहुत कम, प्रॉक्सिमा सेंटोरी जो सूर्य के बाद पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा है उसकी दूरी 4.22 प्रकाश वर्ष। उसके बाद अल्फा सेंटोरी जो सूर्य प्रॉक्सिमा सेंटोरी के बाद सबसे निकटतम तारा है पृथ्वी से, वो 4.35 प्रकाश वर्ष। और जो साइरस है सबसे चमकीला तारा है, इसकी दूरी पृथ्वी से 8.60 प्रकाश वर्ष की है, है ना, 8.60 प्रकाश वर्ष की है। खगोलीय दूरियां प्रकाश वर्ष में मापी जाती है। खगोलीय दूरियां को किसमें मापते हैं? प्रकाश, प्रकाश वर्ष में मापते हैं, लाइट ईयर में मापते हैं, क्योंकि ये दूरी जो है बहुत ज़्यादा यूनिट में होती है, है ना। एक कारण यह है कि प्रकाश की गति सदैव एक समान होती है। प्रकाश की जो गति है हमेशा एक समान में होती है, उसमें प्रकाश की गति में कोई भिन्नता नहीं होती। इसलिए प्रकाश की गति जब एक समान होती है, इसलिए उसको जो कैलकुलेट करना है लाइट ईयर में, प्रकाश वर्ष में, वो आसानी से हो जाता है, क्योंकि प्रकाश की दूरी कभी कम ज़्यादा तो होती नहीं है, वह एक रफ्तार से चलती रहती है। इसलिए उसको जो साल भर में दूरी होती है प्रकाश की, उसको माप करके क्या करते हैं, लाइट ईयर में एक प्रकाश वर्ष में बना दी जाती है। प्रकाश वर्ष में प्रकाश की दूरी को मापने का सबसे बड़ा कारण यही है कि प्रकाश की जो दूरी है वह एक, प्रकाश की जो गति है वह एक समान गति होती है, एक निश्चित गति होती है, वो कभी कम ज़्यादा नहीं होती। प्रकाश वर्ष को निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी के रूप में परिभाषित किया जाता है, ये याद रखिएगा। तो कुछ पॉइंट है, एक हो गया <clears throat> खगोलीय दूरियों को प्रकाश वर्ष में मापी जाती है, खगोलीय दूरी को प्रकाश वर्ष में मापी जाती है, प्रकाश वर्ष में मापी जाती है। और इसका जो कारण है, है ना, दूसरा पॉइंट, इसका कारण क्या है कि प्रकाश वर्ष की गति सदैव एक समान होती है, इसीलिए प्रकाश वर्ष की गति सदैव समान होती है, हमेशा समान होती है, सदैव समान होती है। स्पीड जो है इसकी हमेशा समान होती है, गति सदैव समान होती है। प्रकाश वर्ष को निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी के रूप में परिभाषित किया जाता है। तीसरा पॉइंट है प्रकाश वर्ष को, है ना, प्रकाश वर्ष को निर्वात में, प्रकाश वर्ष को निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में, में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी के रूप में परिभाषित किया जाता है। तय की गई दूरी के रूप में परिभाषित किया जाता है, परिभाषित किया जाता है। मतलब क्या, प्रकाश वर्ष वह है जो निर्वात में प्रकाश की एक साल में, है ना, वैक्यूम में, निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में, निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में जो दूरी तय की जाती है या तय की गई दूरी को जो परिभाषित किया जाता है वो क्या कहलाता है, प्रकाश वर्ष कहलाता है। तो प्रकाश वर्ष को निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी के रूप में परिभाषित किया जाता है। मतलब प्रकाश वर्ष जो है प्रकाश द्वारा एक साल में निर्वात में चली गई कुल दूरी का मान है, है ना। इससे स्पष्ट है कि प्रकाश की गति सदैव सदैव एक समान होती है और एक प्रकाश वर्ष में 9.46 point four six into ten to the power fifteen metre होती है। यहां पर यह लिख सकते हैं, इससे स्पष्ट है कि प्रकाश की गति सदैव एक समान होती है। प्रकाश की गति सदैव एक समान होती है, एक समान होती है। ठीक है, तो मित्र आज हमने देखा कि पृथ्वी से जो दूरी के अनुसार निकटतम तारे हैं उसकी दूरियां पृथ्वी से किस किस तरह है। सबसे निकटतम तारा सूर्य है, उसके बाद सबसे निकटतम तारा जो दो नंबर में प्रॉक्सिमा सेंटोरी है, और उसके बाद जो सबसे निकटतम तारा है वो है अल्फा सेंटोरी है, और जो सबसे चमकीला तारा साइरस है उसकी पृथ्वी से दूरी कितनी है। साथ ही प्रकाश वर्ष क्या है, एक प्रकाश वर्ष में कितना मीटर होता है। अगर आप किलोमीटर में निकालेंगे तो यहाँ ten to the power twelve हो जाएगा, एक हज़ार से डिवाइड कर दीजिएगा तो ये तीन कट जाएगा, ये नाइन पॉइंट फोर सिक्स। अगर आपको इसको लिखना है एक प्रकाश वर्ष बराबर तो आप लिख सकते हैं nine point four six into ten to the power twelve kilometre, ये किलोमीटर में हो जाएगा और ये मीटर में है, है ना। तो आज हमने ये चीज़ देखा। अब अगले दिन जो है वो सौर मंडल जो सोलर सिस्टम है, है ना, खगोलिकी का तीसरा चैप्टर एस्ट्रोनॉमी का, उसको हम लोग देखेंगे। यही वीडियो को एंड करते हैं। स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।